हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ओवरल एल टेबलेट को कब लिया जाता है, इसको हम नॉर्मली कब यूज़ करते हैं, किन किन बीमारियों को ठीक करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है, इसको आप कितने लंबे समय तक ले सकते हैं, पीरियड के कौन से दिन से हम इसको लेते हैं, इसके क्या बेनिफिट होते हैं, इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानने वाले हैं। ओवरल एल एक ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स है जिसको कि हम कई सारी बीमारियों को ठीक करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आपके पीरियड्स नहीं आ रहे हैं, इनरेगुलर पीरियड साइकिल है, काफ़ी डेढ़ दो महीने तीन महीने से आपके पीरियड नहीं आ रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी हम पीरियड्स को स्टार्ट करने के लिए इस टेबलेट का यूज़ करते हैं। और अगर आपकी पीरियड साइकिल अनियमित है तो उसको रेगुलर करने के लिए भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। कई महिलाओं को हार्मोन इम्बैलेंस की प्रॉब्लम होती है, या पीसीओडी, पीसीओएस की प्रॉब्लम है, या थायराइड की प्रॉब्लम है, जिसके कारण आपके पीरियड्स कंटिन्यू नहीं आते हैं, तो ऐसे में हम इन दवाइयों का यूज़ करते हैं। साथ ही में अगर आपकी पीरियड साइकिल रेगुलर भी है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर आपके पीरियड्स के दौरान हेवी ब्लीडिंग होती है, यानी कि पीरियड्स में बड़े-बड़े क्लोट आते हैं, जैसे कि पीआईडी या एंडोमेट्रियोसिस के केस होते हैं। तो एंडोमेट्रियोसिस और पीआईडी में हेवी ब्लीडिंग होती है, सात आठ दिन दस दिन तक ब्लीडिंग चलती रहती है, बड़े-बड़े क्लोट आते हैं, तो पेशेंट को बहुत ज़्यादा समस्या होती है। तो ऐसे केसेस में भी हम इसका यूज़ करते हैं। साथ ही में हम ये ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स भी है, तो जिनको दो बच्चों के बीच में गैप चाहिए या अभी वो फैमिली प्लानिंग नहीं करना चाहते हैं और अनवांटेड प्रेगनेंसी से बचना चाहते हैं, तो आप एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल, जब तक आपको बच्चा नहीं चाहिए तब तक आप इसका यूज़ कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके कई सारे फ़ायदे भी होते हैं। अगर हम इस टैबलेट का ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स के रूप में यूज़ कर रहे हैं या हार्मोन को रेगुलर करने के लिए, यानी कि हार्मोन इनबैलेंस के केस में हम इसका यूज़ कर रहे हैं, या आप गर्भ निरोधक गोली के रूप में इसका यूज़ कर रहे हैं, तो इसको पीरियड के पाँचवें दिन से लेना शुरू किया जाता है। इसमें 21 टैबलेट्स होती है। इसमें संडे, मंडे, ट्यूसडे की मार्किंग होती है और उसके बाद में एरो लगाया जाता है। तो इसको हम पीरियड के पाँचवें दिन से शुरू करवाते हैं और ये आपको लगातार 21 डेज तक लेनी होती है। जब आपकी टैबलेट ख़त्म हो जाती है तो उसके बाद में आपको वन वीक तक पीरियड आने का इंतज़ार करना होता है। जैसे ही आपकी टैबलेट ख़त्म होती है तो हर एक महिला का शरीर अलग-अलग होता है, तो टैबलेट ख़त्म होने के बाद में किसी महिला का पीरियड दूसरे दिन आ जाता है, किसी का पाँचवें दिन आ जाता है, किसी का सातवें दिन आ जाता है, पर एक हफ्ते के अंदर अंदर ये टेबलेट ख़त्म होने के बाद में पीरियड आ जाते हैं।
उसी में अगर हम ये देखें कि अगर आपके पीरियड से दो ढाई तीन महीने से नहीं आए हैं और हमने ये मेडिसिन आपको दी है, यानी कि अगर आप ओवरल एल टेबलेट का यूज़ कर रहे हैं पीरियड्स को लाने के लिए, तब भी हम जनरली पाँच दिन का ट्रीटमेंट देते हैं, एक टेबलेट सुबह एक शाम को देते हैं और पेशेंट को बोलते हैं कि टेबलेट ख़त्म होने के बाद दस दिन तक पीरियड आने का इंतज़ार करो। दस दिन के अंदर कभी भी आपके पीरियड्स आ सकते हैं। तो नॉर्मली दूसरे दिन, पाँचवें दिन, सातवें दिन, आठवें, नौवें दिन कभी भी महिलाओं के पीरियड आ जाते हैं। इसको लेने के कई बेनिफिट्स रहते हैं, जैसे कि इनको लेने के बाद में एक तो आपकी पीरियड साइकिल रेगुलर हो जाती है, आप अनवांटेड प्रेगनेंसी से बच जाते हैं। उसके बाद में अगर आपको हेवी ब्लीडिंग होती थी तो वो समस्या भी कम हो जाती है। इनको लेने के बाद में आपको जो पीरियड्स के दौरान हेवी ब्लीडिंग, ब्लड क्लोट की समस्या थी वो काफ़ी कम हो जाती है। तो आप हीमोग्लोबिन की कमी से यानी कि एनीमिया की प्रॉब्लम से आप बच सकते हैं। उसके बाद में आपके हार्मोन बैलेंस हो जाते हैं। आपको पीसीओडी, पीसीओएस की समस्या थी तो ये ओवरियन सिस्ट को कम करती है। और उसके साथ ही आपकी यूट्रस में जैसे कि फाइब्रॉइड है, कई बार गांठें हैं, एंडोमेट्रोसिस की प्रॉब्लम है, तो ये उन समस्याओं को भी धीरे-धीरे कम करती है। यानी कि जो प्रॉब्लम थी उसको ये बढ़ने तो नहीं देती है, अगर ये पूरी तरह से ठीक भी नहीं कर पाती है तो, पर काफ़ी कंट्रोल कर देती है। तो आप भी अगर ओवरऑल टैबलेट ले रहे हैं तो डॉक्टर के कंसल्टेशन के बाद ही लें, अपनी मर्जी से आपको शुरू नहीं करना है, क्योंकि ओनली एक ओवरऑल टैबलेट खाने से कुछ नहीं होता है। हाँ, अगर आप कंट्रासेप्टिव पिल्स के रूप में यूज़ कर रहे हैं या आप हार्मोन को बैलेंस करने के लिए ले रहे हैं तो ऐसे में डॉक्टर आपको और भी मेडिसिन साथ में प्रिस्क्राइब करते हैं। जैसे कि सभी पेशेंट की कंडीशन अलग-अलग होती है। तो और आप नॉर्मली पीरियड्स लाने के लिए ले रहे हैं तो आप पाँच दिन लें सुबह शाम, उसके बाद दस दिन तक वेट करें, आपके पीरियड्स आ जाएंगे। अगर आप ओरल कंट्रासेप्टिव पिल्स के रूप में यूज़ कर रहे हैं तो ट्वेंटी वन डेज़ तक लेना है, उसके बाद में आपके पीरियड आ जाए फिर पाँचवें दिन से आपको शुरू कर देना है। और हम ये मेडिसिन ऐसी महिलाओं को भी चला सकते हैं जैसे कि पीरियड आया, पाँचवें दिन में वो फ्री नहीं हुई, छठे सातवें दिन में फिर स्पॉटिंग टाइप ब्लीडिंग आ रही, दो चार बूंद आ रही, आठ दस दिन तक बारह दिन तक चलती रहती है। तो ये प्रॉब्लम कई बार हार्मोन इम्बैलेंस के कारण होती है। तो इन मेडिसिन्स को देने से ये स्पॉटिंग जो ब्लीडिंग हो रही थोड़ी थोड़ी ये रुक जाती है और पीरियड बिल्कुल रेगुलर हो जाती है। अभी अगर हम इनके फ़ायदे के बारे में जानें तो ये ओवरियन सिस्ट को कम करती है, उसके बाद में ओवरियन कैंसर से आपको बचाती है, यूट्रस कैंसर, यूटेराइन कैंसर से भी आपको बचाती है।
और भी कई सारे बेनिफिट्स होते हैं कि अगर आपको फ्यूचर में कैंसर होने का खतरा है तो कई परसेंट अगर आप एक से दो साल तक इन टैबलेट्स को लेते हैं तो तीस से चालीस परसेंट तक आप कैंसर होने के खतरे को कम कर लेते हैं। तो ऐसे कई सारे बेनिफिट होते हैं, आपका ब्लड लॉस नहीं होता है। अगर हम इनके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो वैसे तो इनको लेने के बाद में ऐसे स्पेशली कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं दिखाई देते हैं, पर अगर आपको हो रहा है जैसे कि उल्टी जैसा मन होना, गर्मी बहुत ज़्यादा लगना, बेचैनी, चक्कर आना, नींद नहीं आ रही है और बॉडी में भारीपन सा लग रहा है, तो आप अपने डॉक्टर से बात करके इनको बंद कर सकते हैं। अगर आप इनको लेना शुरू करते हैं तो इनको कंटिन्यू लेना होती है, बीच में आपको बंद नहीं करना है। अगर आप किसी कारण से भूल गए हैं तो आपको तुरंत जब याद आता है तभी आपको इसको खा लेना है। और अगर आप खाने में देर हो गई है आपको और आपके पीरियड्स आ गए हैं तो फिर आप जो बची हुई टैबलेट्स हैं उनको आपको नहीं खाना है, आपको अपने डॉक्टर से बात कर लेना चाहिए। क्योंकि नॉर्मली अगर आपने किसी भी दिन या मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे हम देखें कि आपने पाँच दिन, सात दिन या पंद्रह दिन टैबलेट खाई, किसी कारण से आप बाहर चले गए, टैबलेट नहीं खा पाए, हो सकता है एक दिन का गैप हुआ हो या दो दिन का गैप हुआ, अभी आपके पीरियड्स अगर दूसरे दिन आ गए, अगर आपने टैबलेट टाइम पे नहीं ली तो अभी ऐसी कंडीशन में पेशेंट एक चीज़ से कंफ्यूज रहती है कि अभी मेरी छः सात टैबलेट और बची है, अभी मेरे पीरियड शुरू हो गए तो मुझे टैबलेट लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो आपको अगर पीरियड शुरू हो गए हैं और ब्लीडिंग अच्छी हो रही है तो ऐसी कंडीशन में आपको आगे की जो टैबलेट बची है उनको नहीं लेना है, फिर से आपके वो पीरियड के पाँचवें दिन से ही स्टार्ट करना है नया वाला पत्ता लेकर के, यानी कि नई स्ट्रिप खरीदना है, फिर उसमें से ही आपको शुरू करना है। तो आप अगर एक बार पीरियड शुरू हो जाते तो उसके बाद में जो बची हुई दवाई है उनको आपको नहीं लेना है। हमारा ये वीडियो देखते समय आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट्स करके आप हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।